स्वर्ण तु दुर्जन दुष्ट माटी से बने लोग उस पके होए मटके के समान होते हैं कि जिन में यदि एक बार दरार आ जाए तो वो स्वयम ही स्वयम का सर्वनाश कर लेते इसलिए मित्रता केवल सज्जनों से ही करें ताकि मदभेदना दुष्टों का समू अपना नाश स्वयम ही कर लेता है यदि कोईले की खान में जाओ तो चाहे जितनी भी सावधानी बढ़तो अपने वस्त्रों पर कालिक लग ही जाती है इसलिए दुष्ट मित्रों से सावधान सज्जन शत्रू प्रतेग परिस्थिती में श्रेश्ट है कह दो मित्र जो कुछ भी तुम्हारे मन में आप ही पढ़ लिजेना केशा कि क्या है मेरे मन में मैं तुम्हारा मन पढ़ सकता हूं, मित्र परन तु जैसे कि मैंने पहले भी कहा था मुझे तुम्हारे मुख से सुनना अच्छा लगता है अब कह भी दो मित्र क्या है तुम्हारे मन में? इस समय जो मेरे मन में चल रहा है वो ये है कि यह आपने मुझे पांडवू के पक्ष में आने का प्रस्ताव दिया था हाँ और तुमने उस प्रस्ताव को अस्विकार कर दिया था हाँ परन्तु मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरा ये निर्ने मुझे आपके विपक्ष में कड़ा कर देगा केशा आपको तो युद का परना पता है ना केशा किसी अन्होनी के होने से पहले उसका व्यात हो जाना क्या वो आपको पीड़ा नहीं देता केशा अनुष्य संतोज ते इसलिए जीता है क्योंकि वो नहीं जानता कि अगले बल क्या होने बाला है वो नहीं जानता है तो आपको नहीं लगता कि उसके आने वाले पल पहे और चिंता में बीपेंगे यह सोच पर निर्भर करता है अंगराज, यदि मनुष्य को अपना अंत ग्यात हो, तो हर वो शण जिसे हम व्यर्थ करते हैं, उन शणों को जिया भी जा सकता है इस नदी को देख रहे हो, इस बहती नदी को पता है, कि अंतता इसे सागर में जाकर मिल जाना, अधिक ज्यान पीड़ा दाई नहीं होता मित्र अधिक ज्यान उचित निर्णय लेने में सहायता करता है, यदि तुम्हें भी भूत और भविश्य का कुछ अधिक ज्यान होता है, तो कदाचत, तुम भी अधिक नियाय पूरवक्ष निर्णय कर पाते हैं आपका मनतव्य यही है ना, कि पांडव उचित है और दुरियोदन अनुचित है शमा कीजेगा, परन तुम्हें आपके इस बात से सहमत नहीं हो मुझे लगता है केशव, यह दोनों अपने अपने स्थान पर दोशी हैं और इसी कारण से, दोनों अपने अपनी दृष्टी में, निर्दोश और सही हैं यदि दोनों ही दूशी, तो तुम निश्पक्ष क्यों नहीं हो जाते मित्र क्योंकि मुझे लगता है कि दुरियोधन जुदिश्टिर से कहीं अदेक सक्षम शासक से दोगा इतने अधर्म करने के पश्चाद भी हाँ क्योंकि वो जुदिश्टिर की बाती धर्मराज होने का डूम नहीं करता आप ही बताईए केशा, जिसने स्वयम की पत्नी को दाव पर लगा दिया हो जिसने दूद के कोचक्र से निकल कर स्वयम को दूद में फिर से पसा लिया हो वो कैसा धर्मराज जुदिश्टिर की असमर्चता के काराण राज कुमायो धिष्टे मेरे मेरे शौन की रक्षा कर लीजी तेरा अनुच्छों मृत्यू की ठेट जा गया जब मुझे सूथ पुत्र कहता है रंग्भूमी की स्प्रादा में भाग लेने के लिए आयोग्य खोशत कर दिया गया था राज कुमार के साथ धन्द की अरूमती एक सूथ पुत्र को नहीं दी जा सते तब भी धर्मराज का धर्म बहुन था ऐसे में दुर्योधन मेरा हाथ था इसे आप अधर्मी कहते हैं आज मैं अंग्राज हूँ अरे वर्तन के ले खड़ा हूँ वो केवल दुर्योधन के कारण केशा मैंने कहा था नग्यदी तुम्हें तनिक अधिक ज्यान होता तो तुम उचित निर्ने ले पाते मित्र मैं समझा नहीं तुम सदा स्वयम को सूत्पुत्र समझते आये होका है और यदि तुम्हारा ये ज्यान मित्या हुआ तो मित्या? मित्या? तुम्हें तो पता ही नहीं कि तुम वास्ताव में हो कौन? मुझे क्या थे कि मैं कौन हूँ और मुझे तर्ब है कि मैं अधिरत पुत्र करण हूँ राधे पुत्र करण हूँ सूत पुत्र करण हूँ तुम राधे नहीं हो अंगराज कि तुम्हारे मन में ये प्रश्न कभी नहीं उठा हूँ कि एक साधारण से सार्थी के पुत्र के पास ये कवज और कुंदल क्यों हूँ क्या तुम ये सोच कर कभी व्याकुल नहीं होते करण कि तुम शेश से इतने भिंद क्यों हूँ तुम सूर्य पुत्र करण सूर्य पुत्र करण सूर्य पुत्र स्वया सूर्य नरायन के अंश को तुम कर स्वया मेरे फिता अधिरत है और अधिरी माता राधा सत्य से भागो मत कर और सत्य यही कि अधिरत तुम्हारे पालक पिता है तुम उन्हें गंगा के नारे में ले थी कभी सोचा नहीं कि क्यूं सूर्य का तेज तुम्हारे मुख मंडल पर रहता है कभी अनुभव नहीं किया मित्र कि क्यूं सूर्य का ताप कि तुम्हारे शरीर परस निगनता का अनुभव कराता है तब भी समझ नहीं आया तुम्हें जब दिग विजय करते सांगे पांचाल युद्ध में क्यू शत्रु पक्ष पर सूर्देव का ताप परस रहा था चुकि तुम अधिरत पुत्र नहीं तुम सूर्देव का अशिर अश्वाद हो कर्ण श्यदी बैए पिठाशरी को गगा के नारे में ना था तुम्हें माता को अधिरत अपनी माता से बहुत पहले से भीट करते आ रहे हो तुम कर्ण चुकि रक्त सदा रक्त का सम्मान करता है कभी सोचा है कि वो कौन है जिनके समक्ष आते ही तुम्हारी द्रिष्टी उनके पाओं की ओर चली जाती है वो कौन है जिनसे हर युद्व से पूर उनका आशीश लेने का तुम्हारा मन करता है कौन है कर जो सदा तुम्हें अपने पुत्रों के समान प्रेम करती वो कौन है जिनकी आखे तुम्हें देखते ही भराती है अर्जुन से द्वन्द होने के पस्चात भी तुमने कभी पांडवों का अहित नहीं चाहा तुमने कभी उनकी रक्षा की कभी उन्हें जितावनी द क्यों कर इसलिए नहीं कि तुम न्याय चाहते थे अपे तु इसलिए कि तुम्हारी धमनियों में बहता हुआ रख्त तुम्हें पुकार रहा था हा कर तुम राधे नहीं कुंती पुत्र हो पांडवो के चेष्ट हां कर तुम्हारी माता है और तुम उनके चेष्ट पुत्र यह सत्य नहीं है कहते जिए कहते जिए केशब किया सत्य है आप जाते है ना कि में पांडवो के पक्ष में हो जाओ अपने मित्र का साथ छोड़ दूँ इसलिए इसलिए आप मेरे साथ चल कर रहे हैं हाँ आप चल कर रहे हैं मेरे साथ यदि मेरा कथन तुम्हें चल लगता है मित्र तो जाओ स्वयम उनसे जाकर पूछो जिनके नाम से तुम संसार को अपना परिच्छे देते हैं भद्र अधिरत और देवी राधा से जाकर पूछ लगए आगे उचित समय पर पहुचके आओ भीतर आओ क्या हुआ पुट्र तुम राधे नहीं हो अंगराज तुम सूर्य पुत्र करन हो एक बार फिर से पुत्र कहकर पुकारी है ना पुत्र? तुम इतने व्यतित क्यों हो? क्या हुआ? मैं ब्यतित था अपने ही माता मैं समझ क्या ती यह वासुदेव का खेल है वो मेरे साथ खेल खेल रहे है माता खेल? कैसा खेल? क्या बेनोद किया? क्यी शर्फ नहीं बहुत भारी बेनोद किया उन्होंने उनका कहना है कि आप तोनों मेरे पालक माता पिता है मैं पिता शरी को गगगा तट पर मिला था यह सूर्य देव मेरे पिता है और माता कुंती मेरी माता है अरंतो मुझे विश्वास है कि असत्य है यह असत्य है यह असत्य है ना मैं आपी का पत्र हूँ मैं आपी का पत्र हूँ ना आप तू तू पेरी क्या हूँ माता क्या हूँ क्या हूँ क्या हूँ आप तूनों मौन के हूँ कहिए ना कि आप ही मेरी माता है कहिए ना कि मैं का पत्र हूँ कहिए ना कि आप मेरी माता है कहिए ना कि आप आप कहिए कि रहा हूँ कहिए कहा हूँ मेरा तुन चान तो दिन नहीं मैंने तुम अचान नहीं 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 आए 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 इतनी भर्चों से हमने तुम से यह सर्दे चुपाकर रख कि देवी कुंती तुम्हारी माता है इसी कारण हम हम ना तुम्हे धनुर विद्या सीखने देना चाहते थे और ना रन भूमी में जाने देना चाहते थे क्योंकि देवी कुती तुम्हारी जन्दात्री है यह शम ने तुमसे कदाचित सत्य नहीं तुम मेरे पुत्र नहीं हूँ तुम्हारी माता नहीं हूँ आपसत्य कह रहे हैं कि आप मेरे माता नहीं है यदि ऐसा होता है तो क्यों बच्पन में जब मुझे भुग लगती थे तब आपको सुहम क्यात हो जाता था जब मुझे निद्रा आती थी तो कौन मुझे अपनी गोत में सुलाता था आप ही ना जब मैं शिक्षा पून करका घर वापस लोटा है वो आपको बिरा ग्यात हुए कैसे पता चल गया कि मैं आ गया हूँ और आपने अदिक भोजर नड़ा हैं क्यूं मेरे राज्य विशेक पर विताश्री के शपत देने के पस्चाद भी अब मुझे चुप कर देखने आई थी जब मैं आंग जा रहा था तब क्यूं मुझे परिवर्तन का अशीश दिया क्यूं असत्य कहरी अब मुझसे इसे लिए कि मैं इस जुद में भागना हूँ ठीक ठीक मैं इस जुद में भाग नहीं लेता मैं मैं सुदा ही आपके चड़ों में बैठा रहूंगा मैं मैं यह से कर नहीं जाओंगा मसित्ता कह दीजे कि यह आप ही मेरी माता है कह दीजे कह दीजे आपके आश्रों नहीं और आपकी चुपी नहीं सत्य है सत्य सापने लादे कि द्धर्मं चगो भंचा द्धर्मं चगो भंचा मूरम्चो त्यमास्तिताह धन्य है आपको आपको किसी और की संत्य को आपर इंदे एंदे अग लोग व्यक्ति अगों जोग नमन की दाहा युद्या नमन हम तारा जातों महावकोर रेंग नहीं उतार भाउंका अब मेरा सत्य भी सुन लीजिया मैं सदाथ रादे करन ही कहला उंका